तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आज की वीडियो में आप सबका। और दोस्तों इस एक्सपेरिमेंट में मेरे पास यहाँ पर एक printer है, आप देख सकते हो ये canon का printer है, ये देखिए। और दोस्तों ये ख़राब printer है और दोस्तों ये सिर्फ मैं दो सौ रुपये में दुकान से लेकर आया हूँ। तो फ्रेंड आज इस printer को हम खोलने वाले हैं और इसके अंदर से बहुत सारी मोटर्स हमें मिलेगी और बहुत सारे ऐसे कंपोनेंट हमें मिलेंगे जो हमारे बहुत यूज़ के हैं। तो चलिए फ्रेंड बिना देरी किए इस printer को खोल लेते हैं। तो फ्रेंड ये रहा हमारा printer और ये रहा हमारा स्क्रू ड्राइवर। तो चलिए इसको खोल लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ से तो ये दोनों साइड से मुझे खुला हुआ ही मिला है, तो आप देख सकते हैं दोनों साइड से हम इस तरह से इसको खोल लेंगे। तो ये देखिए एक साइड से मैंने खोल दिया है, इसी तरीके से हम दूसरी साइड भी खोल देते हैं इसकी। तो ये देखिए दूसरी साइड भी मैंने खोल दी है। तो चलिए फ्रेंड अब ऊपर से खोलते हैं। तो ये इसका यहाँ पर स्कैनर पार्ट है, यहाँ से हम जो भी हमें कॉपी करना होता है हम यहीं पर रखते हैं। तो इस एरिया को मैं आराम से इस तरीके से निकाल देता हूँ। ये देखिए आराम से निकल जाएगा इस तरीके से। ये देखिए मैंने निकाल दिया है, इसको हम साइड में रख देते हैं। और यहाँ पर ये आगे से भी खुल जाता है, ये देखिए। तो ये यहाँ पर हम पेपर लगाते हैं और ये वाला हिस्सा भी इसका खुल जाता है इस तरीके से। तो आराम से ये सारा खुल जाता है। ये देखिए ये वाला एरिया भी इसका खुल गया। तो इस तरीके से हम इसे सारे को खोल सकते हैं। तो चलिए अब इसे खोल लेते हैं। इस वाले पार्ट को भी मैं निकाल लेता हूँ। तो फ्रेंड ये देखिए मैंने निकाल लिया है और ये वाला हिस्सा भी इसका आसानी से निकल जाएगा। तो ये देख सकते हैं ये वाला हिस्सा भी आसानी से इसका निकल गया। तो चलिए फ्रेंड ये वाला हिस्सा भी इसका निकाल लेते हैं। तो इसको हम यहाँ से इस तरीके से निकालेंगे। ये देखिए फ्रेंड आसानी से ही निकल गया, बिल्कुल आसानी से। अब दोस्तों चलिए इसे अंदर से भी खोल लेते हैं। तो अब हमें ये स्कैनर पार्ट इसका खोलना है। और फ्रेंड अब देखिए यहाँ से इसको मैं ऊपर उठाने वाला हूँ। ये देखिए ये आसानी से पूरा ऊपर उठ गया, ये देखिए। तो चलिए इस पार्ट को अलग कर देते हैं। तो फ्रेंड ये देखिए ये स्कैनर पार्ट इसका मैं अलग कर चुका हूँ, ये देखिए। तो इस पार्ट को मैं अभी अलग रख दे रहा हूँ, इसको मैं बाद में खोलूंगा, पहले हम इसे देख लेते हैं। तो फ्रेंड printer का मेन पार्ट हमारा ये रहा। तो फ्रेंड आप देख सकते हैं एक मोटर हमारा ये रहा और अभी और भी इसे खोलेंगे और भी इसमें से और भी कुछ निकलेगा। तो चलिए इसको मैं खोल लेता हूँ।
तो फ्रेंड देख सकते हैं ये वाला हिस्सा मैंने स्क्रू खोल करके निकाल लिया है। और फ्रेंड इसको हम अब खोलेंगे, ठीक है। तो मेन हमारा इसमें से ही सब कुछ निकलेगा। तो चलिए फ्रेंड अब इसकी ये वाली पुली को खोल लेते हैं। और इसे खोलने के लिए यहाँ पर आप स्क्रू देख रहे हैं, इसमें कई जगह स्क्रू है, तो इनको हमें खोलना पड़ेगा। जैसे ये यहाँ पे है, इसको मैं खोल लेता हूँ। तो फ्रेंड ये देखिए सारे पेंच मैं खोल चुका हूँ। अब चलिए इन पेंच को अलग कर लेते हैं और इस बेल्ट को भी हम आराम से इस तरीके से निकाल लेते हैं। तो सबसे पहले इस बेल्ट को मैं उतार देता हूँ मोटर से। और ये देखिए मैं आराम से इसको खोल लिया है और ये रहा हमारा मोटर, बिल्कुल बढ़िया मोटर हमें यहाँ पर मिल गया है। ठीक है फ्रेंड, तो मोटर हमारे बहुत काम आएगा, ये बहुत ही पावरफुल मोटर है। तो इसको मैं साइड में रख दे रहा हूँ। और उसके बाद हमें एक यहाँ पर बेल्ट मिलती है, ये देख सकते हैं। बेल्ट भी काफ़ी मजबूत बेल्ट होती है ये फ्रेंड, बहुत ही मजबूत बेल्ट होती है ये। इसे आप कहीं भी यूज कर सकते हो, आप किसी भी प्रोजेक्ट में इस बेल्ट का यूज़ कर सकते हो। तो ये भी हमारे काम की है, मैंने साइड में रख दी है। अब चलिए फ्रेंड और भी इसे खोल लेते हैं, इसमें से और भी कुछ हमें मिलेगा। और फ्रेंड एक मोटर इसमें और नज़र आ रहा है मुझे, ये देखिए यहाँ पर ये रहा एक और मोटर। तो हमें दो मोटर तो इसमें से ही मिल गए। और फ्रेंड इसमें से हमें काफ़ी सारी गियर पुली भी मिल जाएगी। ये देखिए गियर पुली कितनी सारी है, तो ये सारी पुली भी हमें मिल जाएगी और ये हमारे बहुत काम की है। तो इस तरीके से यहाँ पर एक गियर पुली ये रही, इसको भी हम निकाल लेंगे। तो फ्रेंड गियर पुली हमें बहुत मिलने वाली है इसमें से। तो ये देखिए तो ये देखिए फ्रेंड ये मैंने अलग कर लिया है। और फ्रेंड चलिए अब इसमें से भी हम यहाँ पर सामान निकाल लेते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर ये जो हमारा मोटर है इसको हम खोल लेते हैं। तो इस मोटर को खोलने के लिए हमें स्क्रू ड्राइवर की ज़रूरत है, जो ये रहा। तो चलिए इसको खोल लेते हैं। ये देखिए, तो ये देखिए फ्रेंड सारे गियर हम यहाँ पर निकाल चुके हैं, ये देखिए। और ये रहा हमारा मोटर, तो इसको भी हम आसानी से इस तरीके से निकाल सकते हैं। ये देखिए मोटर भी हमारा हमें मिल गया है और बिल्कुल सही है ये मोटर, इसे आप यूज कर सकते हैं इस तरीके से। ये देखिए, तो इसको भी हम साइड में रख दे रहे हैं। अब फ्रेंड बाकी हमारे यहाँ पर एक लोहे की इस तरह की रोड हमें मिल गई, जो कि हमारे बहुत काम आएगी। ये बहुत ही मजबूत रोड है और इसे हम कई जगह यूज़ कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड, तो इसको भी मैं यहाँ पर निकाल लेता हूँ। ये देखिए मैंने निकाल ली है।
और ये जो इसके बीच में लगे हुए हैं इन्हें भी हम आसानी से निकाल सकते हैं। तो इसको हम एक साइड में रख दे रहे हैं, ये रोड को मैं बाद में सही करूंगा। अब फ्रेंड ये वाला जो पार्ट है इसमें भी एक रोड है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये रही, काफ़ी मजबूत रोड है। चलिए इसको भी हम इसी तरीके से निकालते हैं। और फ्रेंड अब ये वाला हिस्सा जो बचा इसमें हमें ये वाला काम का हिस्सा मिलेगा और एक छोटा सा रोड हमें और मिलेगा। ये देख सकते हैं अब यहाँ पर ये रहा, तो इसको भी हम निकाल लेते हैं। बाकी इसमें हमें यहाँ पर गियर पुली काफ़ी सारी मिल जाएगी। तो सबसे पहले इसमें कुछ स्क्रू मुझे दिख रहे हैं, वो हम खोल लेते हैं। ये देखिए यहाँ पर स्क्रू है, तो इनको हम खोल लेते हैं। तो ये देखिए तीन स्क्रू मैंने खोल दिए हैं और ये वाला हिस्सा हमारा अलग हो गया, ये देखिए। तो चलिए फ्रेंड अब ये वाला हिस्सा जो है इसमें बहुत सारी पुली हमें नज़र आ रही है, सारी पुली हम निकाल लेते हैं। तो तो ये देखिए फ्रेंड रोड हमने आसानी से निकाल ली है और बहुत ही बढ़िया रोड है, हमारे बहुत काम आएगी ये रोड। और ये वाला हिस्सा भी हमारा निकल चुका है, ये देखिए इसमें भी हमें दो तीन गियर मिल गए हैं। और फ्रेंड अब लास्ट में ये हमारा स्कैनर बचा, आप देख सकते हैं ये हमें खोलना है। ठीक है फ्रेंड, तो इसको खोलने के लिए मैं इसको उल्टा रख रहा हूँ और इसको खोलने के लिए हम यहाँ पर स्क्रू ड्राइवर का यूज़ करेंगे। तो इसमें कोई पेंच तो नहीं है, तो इसे हमें ऐसे खोलना पड़ेगा कुछ इस तरीके से। तो फ्रेंड देख सकते हैं ये मैंने खोल दिया है और और ये देखिए यहाँ पर ये इसका अंदर वाला हिस्सा है और इसके अंदर जो सामान निकलता है वो ये रहा। ये इसका यहाँ पर पूरा फंक्शन है जो मेरे हाथ में यही काम करता है। ठीक है फ्रेंड, तो इसकी वायरिंग को हम यहाँ पर इस तरीके से काट देते हैं। तो ये देखिए वायरिंग को मैंने काट दिया है। ये देखिए फ्रेंड वायरिंग को मैंने काट दिया है। तो मेन पार्ट हमारा ये रहा और यहाँ पर आप देख सकते हैं एक कांच हमें मिलता है, तो कांच भी बहुत अच्छा है इसका, ये भी हमारे काम आ जाएगा। तो इसको मैं साइड में रख दे रहा हूँ। तो मेन पार्ट हमारा ये है जो हमारे बहुत काम आएगा। और देख सकते हैं फ्रेंड इसमें यहाँ पर एक मोटर भी हमें मिल जाएगा। ये देखिए काफ़ी पावरफुल मोटर हमें यहाँ पर ये मिल जाएगा। तो लेकिन फ्रेंड इसको खोलने के लिए जो स्क्रू ड्राइवर की हमें ज़रूरत है वो मेरे पास नहीं है। ये देख सकते हैं आप, इसमें काफ़ी बारीक स्क्रू ड्राइवर लगेगा, तो इतना बारीक मेरे पास नहीं है, तो इसको मैं बाद में खोलूँगा। बहरहाल इसमें हमें मोटर मिल जाता है और बहुत सारे गियर बॉक्स भी मिल जाते हैं। तो ये हमें यहाँ पर स्कैनर के अंदर से मिलता है। ठीक है फ्रेंड, तो बस हमें यही सामान मिलता है। तो फ्रेंड देख सकते हैं इतना सामान हमें एक ख़राब printer के अंदर से मिल गया, जो कि बहुत ही बढ़िया है। और फ्रेंड printer के अंदर से हमें एक ये एस एम पी एस भी मिला है जो कि बहुत पावरफुल है। इसे मैंने अभी तक चेक नहीं किया है, तो इसे चेक करके मुझे पता लगेगा कि ये कितनी वोल्ट का है।
और मात्र दो सौ रुपये में ये सारा सामान हमें मिल गया। तो देख सकते हैं फ्रेंड, इतने सारे गियर भी हमें मिल गए और तीन रोड हमें मिल गई जो हमारे बहुत काम आएगी। उसके बाद सबसे मेन हमारे यहाँ पर हमें दो बहुत ही पावरफुल मोटर मिल गए, जिनकी कीमत भी यहाँ पर पाँच सौ से छः सौ रुपये पक्का होगी। और उसके बाद यहाँ पर रोड मिल गई और यहाँ पर काफ़ी सारे हमें यहाँ पर स्क्रू मिल गए। तो मुझे पूरी उम्मीद है दोस्तों ये एक्सपेरिमेंट आपको बहुत अच्छा लगा है। तो आज की वीडियो में इतना ही। ये एक्सपेरिमेंट आपको कैसा लगा ये कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।